Nankhatai इंडिया की वो पुरानी रेसिपी है कि जब ओवन नहीं हुआ करते थे, तब भी इनको कच्चे कोयले जला के बनाया जाता था। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ नान खटाई बनाने की एक बहुत ही इजी सिंपल और वो ट्रिक्स बताने वाली हूँ जिससे आपकी नान खटाई बहुत अच्छी बनेगी और आप इन्हें नॉर्मली गैस पे cooker में बना सकते हैं। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। नान खटाई बनाने के लिए हम एक बॉल में आधा कप घी ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पर घी का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो बटर या फिर रिफाइंड तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तीन चौथाई कप हमने यहाँ पे पिसी हुई चीनी ली है। दोनों को अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक कि बैटर जो है वो अच्छे से फ्लफ़ी ना हो जाए। हमें हमारा जो बैटर है वो एकदम से क्रीमी बैटर चाहिए ताकि हमारे बिस्किट्स जो है वो बहुत ही सॉफ्ट बने। तो आप देख सकते हैं पाँच मिनट इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद ये इस तरह की कंसिस्टेंसी में आ जाता है बैटर। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे इलायची पाउडर, ये ऑप्शनल है। साथ में ऐड करेंगे one teaspoon baking powder. Baking soda add नहीं करना है, नहीं तो हमारी जो नान खटाई बिस्किट्स है वो ऊपर से फट जाएगी। तो वन टीस्पून हम इसमें ऐड करेंगे बेकिंग सोडा। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिलाएँगे और उसके बाद हम इसमें अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। तो यहाँ पे लिया है मैंने एक कप, यानी कि 125 ग्राम मैदा। आप यहाँ पर गेहूँ के आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और दो चम्मच लिया है हमने बेसन और दो चम्मच ही ली है हमने यहाँ पे सूजी। इन तीनों का रेशियो आप थोड़ा ऊपर नीचे कर सकते हैं। अगर आपको सूजी ज़्यादा पसंद है तो आप सूजी थोड़ी ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। बेसन ज़्यादा पसंद है तो आप बेसन ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। तो इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाएँगे और एक डो लगाकर तैयार करेंगे। तो आप देख सकते हैं हमने डो तैयार कर लिया है और ये अभी थोड़ा सा ड्राई है। तो हम इसमें एक चम्मच मलाई वाला दूध ऐड करेंगे ताकि बैटर की कंसिस्टेंसी जो है वो बिल्कुल वैसी हो जाएगी जैसी हमें नान खटाई बनाने के लिए चाहिए। एंड गाइज़ आप चाहें तो एक चम्मच घी भी ऐड कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पे दूध ऐड कर रही हूँ। तो ये मैंने मलाई वाला दूध लिया है और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और डो लगाकर तैयार करेंगे। दूसरी तरफ़ दोस्तों मैंने cooker को प्रीहीट होने के लिए रख दिया है, क्योंकि आज ही नान खटाई हम cooker में बनाने वाले हैं। तो बहुत ही इजी मेथड है, पंद्रह मिनट में आपकी नान खटाई बन के रेडी हो जाएगी। तो ये मैंने प्लेट को घी से ग्रीस कर लिया है। मैंने एक छोटे साइज़ की प्लेट ली है जो मेरे cooker में अच्छे से सेट हो जाए और बिल्कुल छोटे छोटे पोर्शन के हम जो है बॉल्स कट करेंगे और एकदम से गोल शेप में हम नान खटाई को बनाकर तैयार करेंगे।
तो आप देख सकते हैं, आप चाहें तो इसके ऊपर क्रॉस की डिज़ाइन बना के और कोई भी ड्राई फ्रूट लगा सकते हैं, जैसे कि मैं करने वाली हूँ। तो ये देखिए, मैंने Nankhatai बना के तैयार कर ली है और इस पर मैंने पिस्ता से डेकोरेट किया है। आप चाहें तो बादाम भी यूज़ कर सकते हैं। Cooker प्रीहीट हो गया है और ये मैंने एक बहुत ही पुराना cooker इस्तेमाल किया है और अब हम 10 मिनट के लिए इसको पकने देंगे। तो आप देख सकते हैं गाइस, हमारी Nankhatai जो है वो अच्छे से पक गई है। नीचे से इसका कलर भी गोल्डन ब्राउन हो गया है, बहुत ही अच्छी दिख रही है और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा है। तो गाइज़ आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसको, ये बहुत अच्छी बनती है और सबको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए दोस्तों, मिलेंगे हम दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।